नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। कुछ महत्वपूर्ण वन लाइनर प्रश्नों के साथ मैं हाजिर हूँ। जिन प्रश्नों पर चर्चा करने की आवश्यकता होगी उस पर चर्चा करेंगे, बाकी प्रश्न को मैं एक फैक्ट के रूप में आपके सामने रखने वाला हूँ। आपका समय ज़्यादा लगाना मेरा कोई उद्देश्य नहीं रहता। आपके लिए अच्छी सामग्री, अच्छे प्रश्न, आपके काम आने वाले प्रश्न मैं पोस्ट कर सकूँ, बस इतना ही मेरे लिए काफ़ी है। चलिए पहला प्रश्न देखिए, यह कथन किसका है कि साम्राज्यवाद पूंजीवाद की उचित अवस्था है, या फिर हम कहें साम्राज्यवाद पूंजीवाद की उच्चतम अवस्था है। तो ये कथन है लेनिन का। किसका कथन है दोस्तों? लेनिन का। ओके, नेक्स्ट देखिए, फेडरल गवर्नमेंट पुस्तक के लेखक कौन है? तो केसी वियर। केसी वियर, इन्होंने कौन सी किताब लिखी थी? Federal government. अब इस किताब में क्या था इसकी हम आपसे बातचीत कर लें तो केसी वियर ने अपनी पुस्तक, कौन सी पुस्तक? फेडरल गवर्नमेंट। कौन सी पुस्तक? फेडरल गवर्नमेंट। किसने? केसी वियर ने। क्या किया? संघीय शासन को शक्तियों में विभाजन का तरीका बताया। उससे क्या होगा? क्षेत्रीय और केंद्रीय सरकार अपने अपने क्षेत्र में स्वतंत्र और सहयोगी होती हैं। ये इन्होंने कहा किसमें? फेडरल गवर्नमेंट में। फेडरल गवर्नमेंट किसकी किताब है? केसी वियर की। इन्होंने क्या किया? संघीय शासन को शक्तियों में विभाजन का तरीका इन्होंने बताया, सुझाया। ओके, नेक्स्ट प्रश्न देखिए, यह सिद्धांत किसने दिया कि सबको अपनी योग्यता के अनुसार और सबको उनकी आवश्यकता के अनुसार? ये सिद्धांत है दोस्तों कार्ल मार्क्स का। किसका सिद्धांत है ये? कार्ल मार्क्स का। मार्क्स के अनुसार मार्क्स कहते हैं कि जब समाजवाद का निर्माण पूरा हो जाता है और सर्वहारा अधिनायकत्व संपूर्ण जनता के राज्य में बदल जाता है और राज्य का उसी समय पूर्णतः विलोप भी हो जाएगा जब समाज इस नियम को अपना लेगा कि हर एक को उसकी क्षमता के अनुसार, हर एक को उसकी क्षमता के अनुसार और हर एक को उसकी आवश्यकता के अनुसार। मतलब उस समय जबकि लोग सामाजिक आदान प्रदान के मौलिक नियमों का पालन करने में इतने अभ्यस्त हो जाएंगे और जब उनका श्रम इतना उत्पादक हो जाएगा कि वे स्वेच्छा से अपनी क्षमता के अनुसार कार्य करने में लग जाएंगे। ये किसका कथन है? कार्ल मार्क्स का कथन है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, लॉक के सामाजिक समझौते के अनुसार कितने समझौते हुए दोस्तों? जॉन लॉक, जॉन लॉक के सामाजिक समझौते के अनुसार कितने समझौते हुए? तो दो प्रकार के समझौते हुए। कितने समझौतों का वर्णन करते हैं लॉक? दो। पहला खुला या जिसे हम सामाजिक समझौता भी कहते हैं, जो व्यक्तियों ने राजनीतिक सत्ता को स्थापित करने के लिए किया था। ठीक है, व्यक्तियों ने राजनीतिक सत्ता को स्थापित करने के लिए किया था।
ओके, फिर इसके बाद में समुदाय और एक व्यक्ति यानी राजा के बीच में एक निहित समझौता होता है, जिसमें, जिसके अंतर्गत शासक लोगों को तीन प्राकृतिक अधिकारों के प्रभावशाली ढंग से रक्षा करने का दायित्व ले लेता है। वो तीन प्राकृतिक अधिकार क्या हैं, आप कमेंट में लिख सकते हैं। लोक के अनुसार तीन प्राकृतिक अधिकार क्या हैं। दो समझौते हुए, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, ए थ्योरी ऑफ जस्टिस पुस्तक के लेखक है John Rawls. A theory of justice किताब किसकी है? जॉन रॉल्स की। किसकी किताब है? जॉन रॉल्स की। इसमें इन्होंने क्या दिया? न्याय सिद्धांत दिया। क्या दिया? न्याय सिद्धांत दिया। कहाँ से ये प्रकाशित हुई? तो अमेरिका से प्रकाशित हुई। कहाँ से प्रकाशित हुई? अमेरिका से। ध्यान में रखिएगा ये फैक्ट छोटे मोटे। नेक्स्ट देखिए, किस चिंतक ने 20वीं सदी में सामाजिक समझौते का नया दृष्टिकोण प्रस्तुत किया? तो वो चिंतक कौन है भाई? जॉन रॉल्स ही हैं। जॉन रॉल्स ने 20वीं सदी में सामाजिक समझौते का नया दृष्टिकोण दिया। अपनी इनकी जो कृति थी कौन सी? A theory of justice, John Rawls की किताब है थ्योरी ऑफ जस्टिस, अमेरिका में प्रकाशित हुई। कब हुई प्रकाशित? 1971 में। कब हुई? 1971 में। 1971 में इन्होंने यह तर्क दिया कि उत्तम समाज में अनेक सद्गुण अपेक्षित होते हैं, उनमें न्याय का स्थान सबसे ऊपर होता है। सामाजिक अनुबंधन की तर्क प्रणाली का अनुसरण करते हुए रोल्स ने एक अन्वेषणात्मक युक्ति का प्रयोग भी किया, ठीक है, ह्यूरिस्टिक डिवाइस का प्रयोग भी किया। तो आपसे पूछा जाए कि सामाजिक अनुबंध की तर्क प्रणाली का अनुसरण करते हुए ह्यूरिस्टिक डिवाइस डिवाइस यानी अन्वेषणात्मक युक्ति का प्रयोग किसके द्वारा किया गया, तो भी आपका आंसर होगा जॉन रॉल्स। नेक्स्ट देखिए, किसने कहा था राज्य का आधार शक्ति नहीं इच्छा है? प्रसिद्ध कथन है, टी एच ग्रीन ने कहा था। किसने कहा था? टी एच ग्रीन ने, कि राज्य का आधार शक्ति नहीं इच्छा है। ये संप्रभुता पर अपने विचार रख रहे थे, उस समय इन्होंने ये कहा था कि will not force is the basis of state. Okay, तो ये टी एच ग्रीन का कथन है कि राज्य का आधार शक्ति नहीं इच्छा है। एनार्की स्टेट एंड यूटोपिया के लेखक हैं Robert Nozick. Anarchy state and utopia के लेखक कौन है? रॉबर्ट नोजिक। इनकी ये प्रसिद्ध कृति है रॉबर्ट नोजिक की, है ना। ये इसका हम हिंदी में अर्थ देखें तो अराजकता, राज्य और कल्पना लोक निकल कर सामने आता है। इसके अंतर्गत नोजिक न्याय के दो तरह के सिद्धांतों में अंतर करते हैं। एक और न्याय के ऐतिहासिक सिद्धांत है, दूसरी ओर साध्यमूलक सिद्धांत है। इस किताब में न्याय, न्याय के नोजिक के द्वारा न्याय के दो तरह के सिद्धांतों का अंतर किया गया। एक सिद्धांत था ऐतिहासिक सिद्धांत और दूसरा सिद्धांत कौन सा था? साध्यमूलक सिद्धांत।
नेक्स्ट देखिए, यह कथन किसका है कि रक्त संबंध ने समाज को जन्म दिया और कालांतर में समाज से राज्य की उत्पत्ति हो गई? ये मैकाइवर का कथन है। किसका कथन है? मैकाइवर का कथन है। ओके, हम्म, चलिए नेक्स्ट देखिए प्रश्न, महात्मा गांधी की समाजवाद की धारणा अधिकतम निकट है, किसके निकट है? महात्मा गांधी की समाजवाद की धारणा किसके निकट है? तो मार्क्सीय समाजवाद के। मार्क्सीय समाजवाद मतलब कार्ल मार्क्स। हम देखते हैं कि महात्मा गांधी और कार्ल मार्क्स दोनों ने आधुनिक युग में जो परेशान मानव है, पीड़ित मानवता को अत्याचार का विरोध करके अपने अधिकार के लिए लड़ने के लिए समानता पर आधारित समाज की स्थापना करने का रास्ता दिखाते थे। कौन? महात्मा गांधी और मार्क्स दोनों ही। इन दोनों ने यह आशा व्यक्त की कि मानवीय विकास की उन्नत अवस्था में वर्गहीन और राज्यहीन समाज का उदय होगा। तो गांधी जी भी वर्गहीन राज्यहीन समाजवाद, समाज की बात करते हैं और कार्ल मार्क्स भी इसकी बात करते हैं। तो इसलिए गांधी जी का समाजवाद किसका निकटतम है? मार्क्स के समाजवाद के निकटतम है। नैतिकता का ज्ञान, नैतिकता का ज्ञान, नैतिकता का ज्ञान है सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो ये सुकरात का सिद्धांत है। किसका सिद्धांत है ये? सुकरात का। रूसो की सामान्य आकांक्षा से क्या प्राय होता है, क्या अभिप्राय है, क्या मतलब है? लोगों का सामूहिक कल्याण। रूसो, रूसो के बारे में हम जब अध्ययन करेंगे तो वो कहते हैं कि सामान्य इच्छा के विरुद्ध लोगों के कोई अधिकार नहीं हो सकते। रूसो का संप्रभु सामान्य इच्छा है और हॉब्स का संप्रभु लेवियाथन है। रूसो का संप्रभु हॉब्स का लेवियाथन है, जिसका सिर काट दिया गया है, जिसका सिर काट दिया गया है। ये कथन आपको मिलेगा कि रूसो का संप्रभु हॉब्स का लेवियाथन है, जिसका सर काट दिया गया है। ओके, तो रूसो जो है, एक पॉइंट और ध्यान में रखिए, रूसो लोक की तरह प्राकृतिक अधिकारों की बात नहीं करता। ओके, नेक्स्ट देखिए, बंदूक की नली शक्ति का स्रोत है, यह उद्घोषणा माओ जेडोंग की थी कि बंदूक की नली क्या है, शक्ति का स्रोत है। बहुमत का आतंक नामक विचार किसने प्रतिपादित किया? तो जे एस मिल ने। किसने प्रतिपादित किया बहुमत का आतंक का विचार? जे एस मिल ने। तो जे एस मिल ने जनतंत्र को बहुसंख्यकों का अत्याचारी शासन कहा था। क्या कहा था? बहुमत का आतंक है ना, तो आतंक किसी अच्छे शब्द के लिए तो आता नहीं है, अर्थ अच्छे में तो निकलेगा नहीं। तो जे एस मिल ने जनतंत्र को बहुसंख्यकों का अत्याचारी तंत्र कहकर पुकारा था। पुकारा था किसने? जे एस मिल ने।
नेक्स्ट देखिए, टी एच ग्रीन की राज्य की धारणा है कि राज्य लक्ष्य प्राप्ति के लिए एक साधन है। ये टी एच ग्रीन की राज्य की धारणा है। इन्होंने राज्य को लक्ष्य प्राप्ति के लिए क्या माना? एक साधन माना है। तो टी एच ग्रीन ने राज्य को क्या माना? साधन माना है। पॉइंट ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, टी एच ग्रीन और हीगल किस विचार पर समान रूप रखते थे? राज्य सभी संस्थाओं से ऊपर एक सर्वोच्च संस्था है। ये विचार इनका बराबर था, टी एच ग्रीन का और हीगल का, कि राज्य सभी संस्थाओं से ऊपर एक सर्वोच्च संस्था है, इससे ऊपर कुछ भी नहीं है। एक व्यक्ति एक कार्य अर्थात कार्य विशेषीकरण, ये विशेष है, विशेषीकरण लिखिए इसका। विशेषीकरण का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? तो प्लेटो के द्वारा प्रतिपादित किया गया। आपको पता है कि प्लेटो ने न्याय संबंधित धारणा आधुनिक कानून से भिन्न प्रतीत होती है। आधुनिक युग में न्याय शासन का अभिप्राय राज्य में शांति और सुव्यवस्था बनाए रखने से है। प्लेटो ने न्याय की परिभाषा किस किस किताब में दी है? तो उनकी किताब कौन सी है? रिपब्लिक। कौन सी किताब पे? रिपब्लिक में उन्होंने। तो प्लेटो ने क्या कहा? एक व्यक्ति एक कार्य अर्थात कार्य विशेषीकरण का सिद्धांत का प्रतिपादन इन्होंने किया। किसने किया? प्लेटो ने। ठीक है, आई होप आपने ये वीडियो नोट पूरा देखा होगा, आपने समझा होगा, प्रश्नों की प्रकृति वन लाइनर के माध्यम से फैक्ट भी मिले होंगे, कुछ एक दो प्रश्न आउटर भी आपको समझने की कोशिश की होगी यदि आपने वीडियो नोट पूरा देखा है तो। अपने अध्ययन को निरंतर जारी रखिए। मैं जितना मटेरियल आपके साथ ला सकूँगा लाता रहूँगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।